हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आप लोग जानेंगे कि इलेक्ट्रोलाइट होता क्या है, what is electrolyte, कितने टाइप्स का वो होता है और उसका यूज़ क्या होता है। फिर हम देखेंगे ionic equilibrium में स्पेसिफिकली जो हम ये स्टेटमेंट पढ़ेंगे, हम पढ़ रहे हैं ionic equilibrium के लिए, तो ionic equilibrium में इलेक्ट्रोलाइट का क्या रोल रहेगा, क्योंकि उसका बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट रोल है ionic equilibrium में। आइए सबसे पहले जानते हैं what is known as electrolyte. तो आइए देखते हैं सबसे पहले इसकी डेफिनेशन। इलेक्ट्रोलाइट की डेफिनेशन होती है, it is a substance which produce या which produces electricity conducting solution when added to water. पानी के अंदर जब उस सब्सटेंस को हम ऐड करेंगे तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने के वाली सॉल्यूशन होनी चाहिए, यानी इलेक्ट्रिसिटी उससे पास हो जानी चाहिए, यानी electrolyte should be a conductor of electricity. Electricity must pass through that electrolyte solution पानी में ऐड करने के बाद। यानी इलेक्ट्रोलाइट को जो हम डिफाइन करते हैं वो किसके लिए डिफाइन करते हैं? वाटर से बनी हुई सॉल्यूशन के लिए डिफाइन करते हैं। आइए देखते हैं इसका एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल हम ले रहे, ले रहे हैं NaCl के क्रिस्टल का। NaCl का क्रिस्टल जो होता है that is common salt, वो होता है सॉलिड फॉर्म में। इसको लेटेस्ट से हमने पानी के अंदर डिसॉल्व कर दिया। जैसे ही हमने NaCl solid को पानी के अंदर डिसॉल्व किया तो होगा क्या, it will break into ions. Na plus और Cl minus में ब्रेक होगा और वाटर के मॉलिक्यूल जो होंगे वो Na plus को क्या करेंगे, सॉल्वेट करेंगे। तो हम यहाँ पे Na plus के साथ में एक्वस का सिंबल दिखाएंगे और यहाँ भी एक्वस का सिंबल दिखाएंगे। इन आयंस की प्रेजेंस की वजह से, इन आयंस की प्रेजेंस की वजह से ये जो सॉल्यूशन हो जाएगा it will be a conductor of electricity. यानी अब अगर मैं इस सॉल्यूशन से क्या पास करता हूँ, इलेक्ट्रिसिटी को पास करता हूँ, तो actually it will be able to pass. लेकिन हो सकता है कई सॉल्यूशन ऐसे हों, जैसे फॉर एग्जांपल सिंपल इथेनॉल हमने लिया और इसको पानी में हमने डिसॉल्व किया, तो ऐसे केस में ये डिसोसिएट नहीं होगा। अगर ये डिसोसिएट नहीं होगा, आयन फॉर्मेशन नहीं होगा, तो ऐसे केस में ये चार्ज को, ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कैसे कर पाएगा? यानी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट वही सब्सटेंस कर पाते हैं जो सॉल्यूशन के अंदर क्या होते हैं, डिसोसिएट होते हैं। किसके अंदर? आयंस के अंदर। सो मैं दोबारा बताता हूँ what is an electrolyte. Electrolyte वो सब्सटेंस होते हैं जो सॉल्यूशन के अंदर क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने वाला सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। यानी ओवरऑल वो सॉल्यूशन के अंदर क्या करने चाहिए, आयंस फॉर्मेशन करने चाहिए। आयंस फॉर्मेशन कब होगा? जब वो क्या करेंगे, डिसोसिएट करेंगे।
आइए अब देखते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं। Broadly they are of three types. या तो it is a non electrolyte, यानी इलेक्ट्रिसिटी का कोई कंडक्शन नहीं होगा। अगर आप ध्यान दें, ये जो सोल्यूशन आपको दिखाई दे रहा है वाटर जिसमें है, इसके अंदर हमने कोई चीज़ मिक्स की गई है। अब इसके अंदर आयंस ना होने की वजह से यहाँ पे कोई भी करंट फ्लो नहीं हो रहा। और इस बल्ब को अगर आप नोटिस करें, इलेक्ट्रिसिटी ना पास होने की वजह से ये बल्ब भी ग्लो नहीं कर रहा है। अगले केस में अगर देखें, it is a weak electrolyte. ऐसे केस में ये जो पानी का सोल्यूशन है, इसके अंदर हमने कोई वीक इलेक्ट्रोलाइट को डाला हुआ है, तो आयंस की क्वांटिटी जो होगी वो क्या होगी, लेस। यानी इस केस में आयंस होंगे but that will be relatively less. तो ऐसे केस में करंट फ्लो होगा लेकिन वो बहुत ही कम होगा, तो बल्ब यहाँ पे ग्लो करेगा लेकिन उतना ज़्यादा ग्लो नहीं करेगा। आइए अब देखते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। इस केस में जो सोल्यूशन है, इस सोल्यूशन के अंदर क्या होंगे, आयंस होंगे, पर आयंस की क्वांटिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी। इस केस में अगर हम इलेक्ट्रिसिटी को पास करेंगे तो अच्छे से करंट फ्लो करेगा और आप ध्यान से देखिए ये बल्ब अब और भी ज़्यादा क्या कर रहा है, ग्लो कर रहा है। तो आपने देखा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट जो होता है उसमें डिसोसिएशन ज़्यादा होता है, तभी आयंस ज़्यादा क्वांटिटी में बनेंगे और आयंस ज़्यादा क्वांटिटी में बनेंगे तभी करंट ज़्यादा फ्लो होगा। और वीक इलेक्ट्रोलाइट के अंदर आयंस जो होते हैं वो लेस क्वांटिटी में क्या होंगे, रिलीज होंगे। ऐसे केस में डिसोसिएशन जो होगा इलेक्ट्रोलाइट का वो लेस होगा और करंट भी रिजल्टेंटली क्या होगा, लेस फ्लो होगा। और अगर नॉन इलेक्ट्रोलाइट की बात करें तो ऐसे केस में आयंस फॉर्म ही नहीं होंगे तो करंट भी यहाँ से फ्लो नहीं होगा। यानी ऐसे केस में कंडक्टर की बजाय एक तरह से क्या हो जाएगा, इंसुलेटर हो जाएगा। आइए अब जानते हैं electrolytes के जो टाइप्स होते हैं उसमें कौन-कौन से फर्दर उनके एग्जाम्पल होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की। जैसा कि मैंने बताया, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट को पूरा डिसोसिएट होना पड़ेगा ताकि उसमें बहुत सारे आयंस ही आयंस हो सोल्यूशन में, और आयंस बहुत ज़्यादा होंगे तो conductor will be good, it will be a good conductor. तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट जो होते हैं वो या तो स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल एच सी एल हो गया, एच टू एस ओ फोर हो गया, एच आई हो गया, ये सब क्या होंगे, सॉल्यूशन के अंदर पूरा डिसोसिएट हो जाएंगे। अगर ये सॉल्यूशन में पूरा डिसोसिएट हो जाएंगे तो इनका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन जो होगा उसकी वैल्यू कितनी होगी, वन होगी। स्ट्रॉन्ग एसिड के अलावा स्ट्रॉन्ग बेस जो होंगे वो भी क्या करेंगे, वो भी पूरा डिसोसिएट सॉल्यूशन के अंदर हो जाएंगे, उनका भी अल्फा जो आएगा वो क्या आएगा, वन आएगा। Strong base for example N A O H, for example N A N H two, for example K O H, ये सब क्या कहलाएंगे, स्ट्रॉन्ग बेस। इसके अलावा कई सारे आयनिक सॉल्ट्स होते हैं Such as NaCl, such as CH3COONa, यानी ये वो सॉल्ट है जिनमें आयनिक करेक्टर बहुत ही ज़्यादा होगा, तो ये सॉल्ट भी पूरा डिसोसिएट हो जाएंगे, यानी इन केसेस में भी अल्फा की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। तो आयंस ज़्यादा होंगे तो कंडक्शन क्या होगा, ज़्यादा होगा, ज़्यादा करंट फ्लो करेगा। अगर मैं नॉन इलेक्ट्रोलाइट की बात करूं तो ये बिल्कुल डिसोसिएट ही नहीं होंगे। ऐसे केस में ये मॉलिक्यूल की तरह ही एग्जिस्ट करेंगे और आयन फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं होने वाला। So they will not be able to conduct electricity. इसका एग्जाम्पल है alcohol, for example H two O two solution. तो इनके अंदर कोवेलेंट करेक्टर बहुत हाई होने की वजह से ये सॉल्यूशन के अंदर आयन फॉर्मेशन नहीं करेंगे। Next is weak electrolyte. ये जो होंगे ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है, तो ये आयंस फॉर्म करेंगे पर बहुत ज़्यादा आयंस फॉर्म नहीं करेंगे, they will dissociate only partially. तो ऐसे केस में जो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन होगा alpha, that will lie between zero to one. इसमें जो वीक होंगे उनकी वैल्यू लगभग ज़ीरो के आसपास ही रहेगी। इसके एग्जाम्पल्स की अगर बात करें तो जितने भी वीक एसिड होते हैं they will act as a weak electrolyte. Similarly weak base जो होते हैं they will act as a weak electrolyte. Weak acid का एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं तो फॉर एग्जाम्पल एसिटिक एसिड जो होता है it is a weak acid. Similarly weak base का एग्जाम्पल हम लें तो यहाँ पे N H four O H will be acting as a weak base. Similarly कुछ सॉल्ट होते हैं जिनमें आयनिक करेक्टर क्या होता है, लेस होता है। फॉर एग्जाम्पल AgCl जो होता है, फॉर एग्जांपल Hg2Cl2 जो होता है, ये जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स के सॉल्ट होंगे इनके अंदर परसेंटेज आयनिक करेक्टर क्या होता है, लेस, इसलिए ये आयंस में इतना इजीली कन्वर्ट नहीं होते। तो ये भी क्या होते हैं, वीक इलेक्ट्रोलाइट होते हैं। आइए अब हम जानते हैं इसका ionic equilibrium में क्या रोल होता है। तो देखिए स्ट्रॉन्ग और वीक इलेक्ट्रोलाइट का इतना सा ही फंडा है, स्ट्रॉन्ग में आयंस ज़्यादा बनते हैं, वीक में आयंस कम बनते हैं। यानी स्ट्रॉन्ग का डिसोसिएशन कितना होता है, वन होता है, और वीक का डिसोसिएशन जो होता है वो ज़ीरो से वन के बीच में होता है। स्ट्रॉन्ग की अगर बात करते हैं, फॉर एग्जांपल हमने स्ट्रॉन्ग बेस NaOH लिया तो सॉल्यूशन के अंदर ये कंप्लीटली Na प्लस और OH माइनस में एग्जिस्ट करेगा, यानी यहाँ पे पूरा का पूरा NaOH convert हो जाएगा Na प्लस और OH माइनस में, तो अल्फा की वैल्यू वन होगी और यहाँ पे कोई इक्विलिब्रियम लाई नहीं करेगा, यानी सॉल्यूशन में फाइनली सिर्फ हमें क्या मिलेगा, Na plus and OH minus, यानी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट डिसोसिएट कंप्लीटली, ध्यान दीजिए कंप्लीटली। वीक इलेक्ट्रोलाइट की बात करें तो ये डिसोसिएट करेंगे लेकिन पार्शियली। फॉर एग्जांपल हमने लिया NH4OH, तो ये जो होगा it is a weak base, so it will get converted to NH4 plus and OH minus. लेकिन आप ध्यान दीजिए NH4 प्लस और OH माइनस के अलावा सॉल्यूशन में NH4OH भी काफ़ी प्रेजेंट होगा, इसलिए हमने यहाँ पे डबल एरोज यानी हमने फॉरवर्ड और बैकवर्ड का साइन यानी इक्विलिब्रियम का साइन यूज़ किया। ऐसे केस में अगेन आपको पता लग गया होगा कि अल्फा की वैल्यू ज़ीरो से लेके क्या होगी, वन होगी।
तो हमको स्ट्रॉन्ग electrolytes की अल्फा की वैल्यू तो ऑलरेडी पता है, यानी दिस इज नोन वैल्यू, लेकिन ये जो वीक इलेक्ट्रोलाइट है इनकी अल्फा की वैल्यू क्या है, अननोन है। तो पूरा इक्विलिब्रियम जो हमारा चैप्टर है ionic equilibrium, वो वीक electrolytes के इक्विलिब्रियम पे, इन्हीं की स्टडी पे बेस्ड है। यानी पूरे ionic equilibrium में इन्हीं का रोल होगा। हम वीक electrolytes को ही क्या करेंगे, स्टडी करेंगे, वीक एसिड्स को, वीक बेस को। अगर इसमें आप ध्यान दें इस पिक में, तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में बहुत सारे प्लस और नेगेटिव यानी बहुत सारे आयंस हैं। वीक में अगर आप ध्यान दें तो थोड़े बहुत चार्जेस हैं, यानी थोड़े बहुत आयंस होंगे। और ये क्या होगा, नॉन इलेक्ट्रोलाइट, जिसमें ये मॉलिक्यूल डिसोसिएट ही नहीं होगा, कोई भी कैटायन या कोई भी एनायन यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करेगा। So let us revise finally what you have learned. सबसे पहले हमने जाना कि इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है। इलेक्ट्रोलाइट वो सब्सटेंस होता है जिसको जब पानी में डिसॉल्व करेंगे तो ऐसा सॉल्यूशन प्रोवाइड करेगा विच विल कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, यानी इलेक्ट्रिसिटी उससे पास होनी चाहिए। इसका एग्जाम्पल हमने लिया कॉमन सॉल्ट यानी NaCl का क्रिस्टल, जिसको जब हमने पानी में घोला तो वो आयंस में कन्वर्ट हुआ, उन आयंस की वजह से यहाँ पे कंडक्टर हो गया। ये क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा। लेकिन कुछ सॉल्यूशन होते हैं जो डिसोसिएट नहीं होते, तो ऐसे केस में वो इलेक्ट्रोलाइट भी नहीं होते। फिर हमने देखा कितने टाइप के इलेक्ट्रोलाइट होते हैं। या तो कोई इलेक्ट्रोलाइट होगा ही नहीं तो करंट फ्लो करेगा ही नहीं, आयंस इस केस में होंगे ही नहीं। कुछ होंगे वीक इलेक्ट्रोलाइट जो डिसोसिएट कम होंगे तो आयंस कम बनेंगे, आयंस कम बनेंगे तो चार्ज भी क्या फ्लो होगा, करंट भी क्या फ्लो होगा, कम फ्लो होगा। तो आप बल्ब को देख सकते हैं ग्लो भी कम करेगा। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट क्या करेगा, ज़्यादा डिसोसिएट होगा, आयंस भी ज़्यादा बनेंगे, करंट भी ज़्यादा फ्लो होगा, रिजल्टेंटली बल्ब को ज़्यादा करंट मिलेगा तो ग्लो भी क्या करेगा, ज़्यादा करेगा। फिर हमने इसके एग्जाम्पल देखे। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट जो होते हैं वो पूरा डिसोसिएट होते हैं, या उनका, यानी उनका डिग्री ऑफ आयनाइजेशन या डिसोसिएशन की वैल्यू वन होती है। इसमें स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं, स्ट्रॉन्ग बेसिस होते हैं और आयनिक सॉल्ट्स होते हैं। इसके बाद हमने देखा नॉन इलेक्ट्रोलाइट बिल्कुल डिसोसिएट नहीं होते। फिर हमने देखा वीक इलेक्ट्रोलाइट जो होते हैं इन्हीं को हमें स्टडी करना होता है। वीक इलेक्ट्रोलाइट जो होते हैं ये आपने देखा ये होते हैं वीक एसिड्स, वीक बेसिस या वो सॉल्ट जिनमें आयनिक करेक्टर क्या होता है, लेस होता है। इसके बाद हमने देखा कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में अल्फा तो वन है, तो ये तो हमको ऑलरेडी पता है, तो इसको स्टडी करने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। लेकिन वीक electrolytes में अल्फा की वैल्यू जो है वो क्या है, अननोन है। तो पूरा ionic equilibrium जो है उसमें हम किसको स्टडी करने वाले हैं, हम वीक electrolytes के इक्विलिब्रियम को स्टडी करने वाले हैं। Okay guys, thanks for watching. Please share and subscribe, and in the next video we're gonna study about ionization constant of acids and bases.